एकदम कुरकुरी और खस्ता कचौरी बनकर के तैयार हुई है। एकदम मार्केट जैसी, कोई कह ही नहीं सकेगा कि आपने इसे घर पर बना करके तैयार किया है। आप इस कचौरी का टेक्सचर देख सकते हैं, एकदम फुली फुली और एकदम खस्ता कचौरी बनी है। तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? MAMTA KITCHEN RECIPES में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए बनाने जा रही हूँ मटर कचौरी की रेसिपी। ये स्वादिष्ट और खस्ता मटर कचौरी बनाने के लिए यहाँ मैंने एक बाउल लिया है और इसमें हम ऐड करेंगे दो कप मैदा। ग्राम में है लगभग तीन सौ ग्राम के करीब ये मैदा है। क्वांटिटी आप अपने ज़रूरत के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। मैंने यहाँ पर एक छोटी चम्मच नमक लिया है। साथ ही हम इसमें आधा छोटी चम्मच अजवाइन ऐड कर लेंगे। अजवाइन बहुत बढ़िया रहती है हमारी हेल्थ के लिए, आप, आप अजवाइन ज़रूर डालिएगा। इसी के साथ मैं इसमें ऐड करूँगी हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा। और इन सभी चीज़ों को हम इस मैदे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स कर लेने के बाद मोयन के लिए हम इसमें ऐड करेंगे one fourth cup refined oil. मैं इसमें ऑयल डाल रही हूँ, आप चाहें तो देसी घी भी डाल सकते हैं। इस तरह से मोयन डालने से ये जो कचौरी है वो खस्ता बन करके तैयार होगी। मोयन को हमने इस मैदे में अच्छे से मिक्स कर लिया है और आप इस मैदे का टेक्सचर देख सकते हैं, इसकी मुट्ठी बन रही है, यानी कि एकदम परफेक्ट मोयन है इसमें। और अब मैंने यहाँ पर एक कप पानी लिया है जिसे हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे और इसका एक डो तैयार कर लेंगे। पानी को हमें एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है और इसका एक नॉर्मल डो बना करके तैयार कर लेना है। जिस तरह का आप रोटी बनाने के लिए डो तैयार करते हैं बस उसी तरह का आपको डो लगा करके तैयार करना है। इसका ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए। थोड़ी देर बाद आप देख पाएंगे कचौरी बनाने के लिए डो को हमने तैयार कर लिया है। ये देखिए, इस तरह का डो आपको लगा करके तैयार करना है। ये जो डो है वो ना ही ज़्यादा टाइट है और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट है, एकदम परफेक्ट डो है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा ऑयल। ऑयल डालने के बाद इसे हमें एक बार और हल्का सा नीड कर लेना है और ये जो डो है वो तैयार हो गया है। इसे हम ढक करके साइड में रख देते हैं, तब तक हम आगे की प्रोसेस करते हैं। मटर कचौरी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो कप मटर ली है जिसे मैंने पील ऑफ कर लिया है। पील ऑफ करके जो दाने हैं वो मैंने निकाल लिए हैं। एकदम फ्रेश मटर ली है। matar ki kachori में फ्रेश मटर का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप चाहें तो फ्रोज़न मटर का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम एक मिक्सर जार लेंगे, इसमें हम इन सभी मटर को ऐड कर लेंगे और इसके साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हरी मिर्चें। दो हरी मिर्चें ऐड करेंगे। साथ ही मैं इसमें एक इंच अदरक का टुकड़ा ऐड कर रही हूँ। अगर आप अदरक नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। मिक्सर को बीच बीच में रोककर चलाते हुए हम इसे दरदरा पीस लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, इसका जो पेस्ट है हमने दरदरा पीस करके तैयार कर लिया है। अब हम कचौरी की स्टफिंग तैयार करेंगे, यानी कि जो अंदर मसाला भरा जाता है वो मसाला हम तैयार करेंगे। इसके लिए यहाँ मैंने गैस पर पैन लिया है और इसमें हम ऐड करेंगे ऑयल। ज़्यादा ऑयल नहीं डालना है, बस एक छोटी चम्मच मैंने इसमें ऑयल ऐड किया है। ऑयल को हम गर्म होने देंगे। ऑयल जो है वो एकदम अच्छे से गर्म हो गया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटी चम्मच जीरा। जीरे को हम अच्छे से चटक जाने देंगे और इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच सौंफ जिसे हमने दरदरा कूट करके ऐड किया है। सौंफ का बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इस मसाले में। चुटकी भर हम इसमें हींग भी ऐड कर लेंगे। हींग का भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आप हींग नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच बेसन। बेसन से इस मसाले की बाइंडिंग में एक अच्छा टेक्सचर आ जाएगा, बहुत अच्छी बाइंडिंग हो जाएगी। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखते हुए इसे हम अच्छे से भून लेंगे। बिल्कुल लो फ्लेम पर इस तरह से लगातार चलाते हुए भूनना है और जब तक भूनना है जब तक कि ये एकदम अच्छे से भून ना जाए, इसमें भूनने की अच्छे से खुशबू ना आ जाए। और ये जो ऑयल हमने डाला था एक चम्मच, वो हल्का सा ऑयल भी ये बेसन छोड़ देगा। अभी आपको बिल्कुल सूखा सूखा लग रहा है, लेकिन जब ये एकदम अच्छे से भून जाएगा बेसन तो ऑयल छोड़ देगा। और आप देख पाएंगे कुछ ही देर में ये जो बेसन है वो एकदम अच्छे से भून गया है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ ड्राई मसाले। एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटे चम्मच हल्दी पाउडर। और इन सभी मसालों को हम इस भुने हुए बेसन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और लगभग एक मिनट तक हमने इन सभी मसालों को अच्छे से भून लिया है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे पीसी हुई मटर, जिसे हमने दरदरा पीस करके तैयार किया हुआ है। ये मटर हम इसमें ऐड कर लेंगे और इन सभी मसालों के साथ हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच नमक, एक चम्मच हम इसमें अमचूर पाउडर ऐड कर लेंगे। अमचूर पाउडर एकदम चटपटा टेस्ट देगा। साथ ही हम इसमें आधा चम्मच गरम मसाला ऐड कर लेंगे और इन सभी मसालों को हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखते हुए इसे हम अच्छे से पका लेंगे। इसे हमें तब तक पकाना है जब तक कि मटर में जितना मॉइस्चर है वो सारा मॉइस्चर ख़त्म ना हो जाए और ये जो मिक्सचर हमने बना करके तैयार किया है वो पैन ना छोड़ने लगे, तब तक हम इसे पका लेंगे। लगभग तीन से चार मिनट हो गए हैं हम इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाते हुए और आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, ये एकदम अच्छे से तैयार हो गया है। ये जो मिक्सचर है वो पैन भी छोड़ने लगा है और इसका हल्का कलर भी चेंज हो गया है और आप देख पाएंगे कि इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं रहा है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। जब तक ये ठंडा होता है तब तक हम डो को चेक कर लेते हैं। लगभग दस से पंद्रह मिनट हो गए हैं हमें इसे रखे हुए और अब हम इसे हल्का सा और नीड कर लेते हैं। कचौरी बनाने के लिए ये डो हमारा तैयार हो गया है और अब हम इस डो को टू पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे, क्योंकि हम जितनी एक बार में कचौरियाँ बना रहे हैं उतना ही हमें यूज़ करना है। बाकी पार्ट को हम ढक करके साइड में रख देंगे। अब हम इसकी लोइयाँ कट करेंगे। जिस भी साइज़ की आप कचौरी पसंद करते हैं, बनाना चाहते हैं, उस हिसाब से आप लोइयाँ कट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर मीडियम साइज़ की कचौरी बना रही हूँ तो उसके हिसाब से मैं इसे कट कर लूँगी। मैं इसे पिज़्ज़ा कटर की मदद से कट कर रही हूँ। आप चाहें तो चाकू की मदद से भी कट कर सकते हैं, किसी भी चीज़ से कट कर सकते हैं। जिस तरह से आप रोटी बनाने के लिए लोए तैयार करते हैं, बस उसी तरह से आपको इसकी बॉल्स बना करके तैयार कर लेनी है, लोए बना लेने हैं इसके। और ये देखिए मैंने ये सभी लोए बना करके तैयार कर लिए हैं। और जो मिक्सचर हमने बना करके तैयार किया था, कचौरी की स्टफिंग हमने जो बनाई थी, वो भी हल्की ठंडी हो गई है। और अब हम इस मिक्सचर की, इस स्टफिंग की भी इस तरह से बॉल बना लेंगे छोटी छोटी, जिससे हमें कचौरियों में ये स्टफिंग भरने में आसानी रहे, इसलिए हम इन सभी मसाले की इस तरह से बॉल्स बना लेंगे। और ये देखिए, ये सभी बॉल्स मैंने बना करके तैयार कर ली है। अब हम आगे की प्रोसेस करते हैं। अब हम कचौरी बनाएंगे। जो हमने लोई बनाई थी उसे हम हल्का सा बेल लेंगे, इस तरह से, ज़्यादा नहीं बेलना है, हल्का सा बेलना है। और अब हमने जो मसाले की बॉल्स बनाई थी, स्टफिंग की जो बॉल बनाई थी, उसे हमें इस तरह से सेंटर में रखना है और इसे हम इस तरह से अच्छे से बंद कर देंगे। इसे हमें अच्छे से बंद करना है ताकि जब हम इस कचौरी को फ्राई करें ऑयल में तो ये खुले ना। ये देखिए, इसका जो मुंह है वो एकदम अच्छे से बंद कर देंगे हम। और आप चाहें तो इसे मोड़ सकते हैं, लेकिन मैं इसे कट कर लूँगी ऊपर से इस तरह से। और आप देख सकते हैं एकदम अच्छे से गोली ये बन गई है। और अब हम हाथों की मदद से इसे हल्का सा चपटा कर लेंगे। और ये लीजिए, ये कचौरी बनाने के लिए एकदम रेडी है। इसे हम साइड में रख देते हैं और बाकी की कचौरियाँ भी हम इसी तरह से बना करके तैयार कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आप चाहें तो इस लोई को हाथों की मदद से भी इस तरह से हल्का चपटा कर सकते हैं। और फिर इसमें जो हमने मसाले की बॉल बना करके तैयार की है, स्टफिंग की बॉल, वो हम इसमें सेंटर में रखेंगे और सेम उसी प्रोसेस से हम इसे भी बंद कर लेंगे। अच्छे से बंद करना है, बिल्कुल भी जगह नहीं रखनी है। स्टफिंग की बॉल को नीचे की तरफ प्रेस करना है अंगूठे की मदद से और दूसरे हाथ से अंगुली और अंगूठे की मदद से हम इसे अच्छे से बंद कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से बहुत आसान है, एक बार आप ट्राई कर कर देखिएगा। और इस तरह से बॉल बना लेने के बाद इसे भी हम हल्का सा प्रेस कर देंगे। इस तरह से इक्वली प्रेस करना है, कहीं से ज़्यादा कम नहीं। आप चाहें तो बेलन की मदद से भी इसे इस तरह से हल्का सा बेल सकते हैं ताकि इक्वल सेपरेट हो जाए जो मसाला हमने इसमें भरा है। तो ये दूसरी कचौरी भी हमने बना करके तैयार कर ली है। सेम इसी प्रोसेस से हम बाकी सभी कचौरियाँ भी बना करके तैयार कर लेंगे। और ये देखिए, सभी कचौरी हमने रेडी कर ली है और अब हम इसे फ्राई करेंगे। यहाँ मैंने कढ़ाई में ऑयल लिया है। ऑयल जो है वो गर्म हो गया है। हमें इसका जो टेम्परेचर है ऑयल का वो ज़्यादा हाई नहीं रखना है। मैं आपको इसे चेक करके बता देती हूँ। ये देखिए, इस तरह का टेम्परेचर होना चाहिए ऑयल का। अब हम इसमें कचौरियाँ ऐड करेंगे जो हमने रेडी करके तैयार कर रखी है। कचौरियों को हम एक बार और हथेली की मदद से इस तरह से हल्का सा प्रेस कर देंगे ताकि ये इक्वल रहे, सेपरेट रहे। उंगलियों की मदद से आप इसे प्रेस ना करें, इस तरह से हथेलियों की मदद से प्रेस करें और इस कचौरी को हम ऑयल में डिप कर देंगे। एक साथ में मैं चार कचौरियाँ फ्राई कर रही हूँ, तो इसमें मैंने चार कचौरियाँ ऐड कर ली है। और इसे हम बिल्कुल लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे, बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करनी है आपको, वरना ये जल जाएगी और अंदर से कच्ची रह जाएगी और आपकी बिल्कुल भी अच्छी कचौरी नहीं बनेगी। अगर आपको एकदम हलवाई जैसी फूली फूली और एकदम खस्ता कुरकुरी कचौरी बनानी है तो सेम इसी प्रोसेस से आपको बना करके तैयार करनी है। कचौरी ऑयल में डाल लेने के बाद आपको इसे टच नहीं करना है, जब तक कि ये सभी कचौरियाँ ऊपर की तरफ ना आ जाएँ तब तक आपको इसे बिल्कुल भी टच नहीं करना है। कुछ देर के बाद आप देख पाएंगे कि सभी कचौरियाँ ऊपर की तरफ आ गई है और ये अपने आप फूल रही है। और जब ये इस तरह से ऊपर की तरफ आ जाए तब आपको चम्मच की मदद से इनके ऊपर भी गर्म ऑयल डालते रहना है ताकि ये ऊपर से एकदम अच्छे से फूल जाए। जब ये कचौरी एक साइड से एकदम अच्छे से फ्राई हो जाए तब आपको इन्हें इस तरह से पलट देना है।
गैस की फ्लेम को पूरी प्रोसेस में बिल्कुल लो ही रखना है, बिल्कुल लो फ्लेम पर ही आपको इन कचौरियों को फ्राई करना है। और ये देख सकते हैं इस तरह से उलट पुलट करते हुए इन कचौरियों को हम एकदम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जब ये कचौरी इस तरह से लगभग 80% तक पक जाए तब आपको गैस की फ्लेम को मीडियम कर देना है और इसे इस तरह से उलट पुलट करते हुए एकदम अच्छे से फ्राई कर लेना है। और कुछ देर के बाद ही आप देख पाएंगे ये सभी कचौरियाँ जो हैं वो एकदम अच्छे से फ्राई हो गई है। कितना अच्छा कलर आ गया है इनके ऊपर। अब हम इसे निकाल लेंगे, इसे इस तरह से झटका के निकालेंगे ताकि इसमें जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। आप इन कचौरियों को देख सकते हैं, इनका टेक्सचर कितनी कुरकुरी, कितनी फूली फूली और कितना अच्छा कलर आया है। एकदम खस्ता कचौरी बनकर के तैयार हुई है। इस तरह से आप एक बार ज़रूर ट्राई कर कर देखिएगा इन मटर कचौरियों को। बहुत ज़्यादा टेस्टी कचौरी बनकर के तैयार होती है। मार्केट से लाने की ज़रूरत नहीं है, घर पर ही आप बहुत कुछ बना सकते हैं। और बिल्कुल सिंपल तरीके से मैंने आपको इसे बताया है। एकदम हलवाई जैसी ये मटर कचौरी बनकर के तैयार होगी। अब हम सेम इसी प्रोसेस से बाकी कचौरियाँ भी इसी तरह से फ्राई कर कर तैयार कर लेंगे। और ये देखिए जब ये इस तरह से ऊपर की तरफ आ जाएँ और अच्छे से फूल जाएं तब आपको इस तरह से चम्मच की मदद से इनके ऊपर ऑयल डालते रहना है। इस तरह से ऑयल डालने से क्या होता है कि ऊपर से भी अच्छे से फूल जाती है। तो ये लीजिए दोस्तों, ये सभी कचौरियाँ हमने अच्छे से फ्राई कर करके तैयार कर ली है। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया कचौरी बनी है, एकदम खस्ता कचौरी बन करके तैयार हुई है। मैं आपको इन कचौरियों का टेक्सचर भी दिखा देती हूँ। एकदम सॉफ्ट और एकदम खस्ता कचौरी बनी है, एकदम कुरकुरी बनी है। ये देखिए कितनी बढ़िया बन रखी है, देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। जब भी आपका कुछ चटपटा खाने का मन करे तब आप इसे अपने घर पर आसानी से बना सकते हैं। लगभग 30 मिनट में ही ये बन करके तैयार हो जाती है। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, कम मेहनत में और कम चीज़ों के साथ ही आसानी से बन जाती है। मटर हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहती है। तो इस तरह से एक बार आप सभी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कर कर देखिएगा। यकीन मानिए आपको और आपके परिवार को ये बहुत पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए और आप हमारी हर नई वीडियो को सबसे पहले देख सकें। तो चलिए दोस्तों, आप इस स्वादिष्ट खस्ता कचौरियों का मजा लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।